अयुद्या के नाम पर राम मंदर के नाम पर चुंकि यहां से कुछी दोरी पर भग्य राम मंदर के निर्माण का कारे चल रहा है और आप लोगों का जैसा की दावा है दिसंबर 2023 तक राम मंदर में भगवान श्री राम विराजमान हो जाएंगे वहां पर जाकर राम के नाम पर 2022 में मिलेंगे वोट बीजेटी को कि भारती जन्यता पार्टी हमारे लिए प्रभूश्री राम हमेशा आस्था हमारी प्रभूश्री राम में हैं हमारे आदर्श हैं और आज हम राम की पहड़ी पर बड़े गर्व से बैठे हैं कि यहां पर शला न्यास हो चुका है और समाजवादी पार्टी का कोई यहां पर सदस नहीं है तो यह भी अपने आप में यह बात हम बताना चाहते हैं हम भूलेंगे नहीं कि एक दिन वो था जब इसी सरीव में हमारे तमाम राम भक्तों की लाशें तैर रही थी हम तब से संकल्पित थे कि हम मंदिर बना कर ही माने और आज हम सिद्धी की तरफ जा रहे हैं यह हमारी आस्था है हमारा संकल्प था हमारे लिए चुनावी एजेंडा नहीं है यह हमारी धार्मिक नगरी है जिसको हम आयोध्या के नाम से जानते हो सकता है अभी कॉंग्रेस से आप बात करें तो कॉंग्रेस के लोग कहें यह अबाद है यहां पर यह फैज आबाद करना चाहते हैं आयोध्या की धार्मिक नगरी में जहां हम सब करोणों करोड हिंदुस्तानियों की आस्था है तो इन से पूछिए जिन्हों ने हलफ नामा दिया सरवोच नयाले में यह प्रभूष श्राम पर प्रश्चिन लगाते की काल्पिनिक हैं हैं की नहीं हैं तो ऐसे लोग भी आज आएंगे लेकिन हमारे लिए विकास राष्ट और राष्ट के 130 करोड लोग जिनको लेकर हम अपनी संस्कृतिक धरोवरों को बचाते हुए देश को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं तो भारती जनता पार्टी भा को हम वोट के लिए राजनीती के लिए इस्तमाल नहीं करना चाते लेकिन कॉंग्रेस पार्टी फैस को आबाद करना चाहती है फैसा बाद के जरीए क्या है इस पर जवाब आपका देखिए सच बात यह है कि यह लोग सिर्फ राम के नाम पर वोट लेने वाले लोग हैं धर राम की बात कर रहे हैं हम सब राम की बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद राम का मंदिर बन रहे हैं राम के बच्चों की भी तो बात कर लीजिए 70 लाख रोजगारों की भी तो बात कर लीजिए राम के बच्चे वो किसान नहीं है क्या जो 11 महीने से सड़ पर बैठे हुए राम के बच्चे वो महिला नहीं थी हात्रस की बच्ची नहीं थी क्या जिसको पेट्रोल डीजल पता नहीं किसकी सिर्से जला दिया गया राम की बच्ची वो लखीमपूर की नहीं थी क्या जिसका अच्छी रहरन कर रहे थे राम के बच्चे वो किसान नहीं नहांने दोंकि कहों स्ट्ट предложिंग और कृश्यम न और ऐसे सह शोजक्रेड़ Будost एध्य रम्पेड़ी की आगर खाइध सी निर्मल यहां पर जितने लोग बैठे हुए हैं जो लोग जानते हैं इस बात को जो लोग आयुध्या को जानते हैं वो जानते हैं कि इस राम की पेड़ी का निर्मान कॉंग्रेस ने कराया तotomERS ने कराया। देन हैं जानते हैं सर्जु के तीनों पुलों का चाहिए वो पकापूल पहले वाला पुराना हो नया हो और वो न्या हो और स्चाहिए और रेलवे का पूलों कोंग्रेस ने कराया। सच बात यह हैंुनों ने 118 कम अब क्शोड़ कि आदेहे पर सबसे पहले तो मैं अपनी देश की जनता को आज तक के चैनल से बताना चाहता हूं कि यह वही कॉंग्रेस के वर्वकता है जिसने हमीशा राम मदिन बेरोडा अटकाने के लिए अपने वकील खड़े किये और कहा कि साब चुनाओं के बाद इसका फैसला लाईएगा चुनाओं से पहले मत लाईएगा क्योंकि यह चुनाओी राजनी यह करते थे हमारी आस्था पर चूरी तरीके से जूट एक तो ती टिकर्ण की राज नीद करनी है हमैं पुर्भूरष यराम के बार बार करने हैं हिजर बार करने है और उन लोगों को समर्पित करना है यह मंदिर बनाकर जिन्होंने बलिदान दिया था ये विकास की बात करेंगे